नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel kuwaleducation में। दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं, अभी बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है कि DSSSB की वैकेंसी आने वाली है। तो दोस्तों इसी पे कंप्लीट वीडियो होने वाला है, कितने पदों पे वैकेंसी आएगी, कब से इसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या इसकी आयु की सीमाएँ हैं, इसमें कंप्लीट वीडियो के अंदर अपन देखने वाले हैं। आप फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़े हैं, वीडियो को लाइक कर ले दोस्तों, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। दोस्तों बात कर लेते हैं वैकेंसी की। सबसे पहले तो मैंने बताया DSSSB की वैकेंसी होने वाली है। बात करें कब से इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों 9 मार्च 2023 से इसके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। जो फॉर्म का मेथड रहने वाला है, आप फॉर्म जो फिल करने वाले हैं वो ऑनलाइन फिल करने वाले दोस्तों। बात करें इसकी लास्ट डेट की, 7 अप्रैल 2023 इसकी क्या रहने वाली है, लास्ट डेट रहने वाली है। बात करें पदों की संख्या, कितने पोस्ट पे वैकेंसी होगी दोस्तों, तो 258 पदों पे ही वैकेंसी होगी। इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है dssb.delhi.gov.in क्या है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है। यहाँ से आप इसका फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों। कब भरेंगे आप फॉर्म, 9 मार्च से इसके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, तब आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी एप्लीकेशन फीस की बात करें दोस्तों, तो दोस्तों एप्लीकेशन की फीस की बात करते हैं अपन, तो जनरल कैटेगरी, OBC category के लिए 100 रुपये फीस रखी गई है। बाकी SC, ST, PWD, ASM और वुमेन्स के लिए जो फीस है आपकी बिल्कुल नील रहने वाली है। और ये पेमेंट मेथड जो होने वाला आपका ऑनलाइन होगा। ये पेमेंट आप net banking, debit card, credit card या कैसे भी आप UPI के माध्यम से आप इसको काट सकते हैं दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं एज लिमिट की। दोस्तों अगर एज लिमिट की बात कर रहे हैं अपन, तो इसकी जो एज का क्राइटेरिया रखा गया वो 36 ईयर, 36 साल रखा गया है। उसके बाद जिन कैटेगरीज को आयु में छूट दी जाती है, नियमानुसार वो छूट भी दी जाने वाली है। SC, ST जो भी कैटेगरी है उनको आयु में छूट दी जाती है, उनको प्रॉपर उसके हिसाब से छूट मिल जाएगी दोस्तों। और फिर इसके क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका कंप्लीट ऑफिशियल वेब notification है उसका लिंक मिल जाएगा। आप लोग वहां पे जाके इसका जो कंप्लीट क्वालिफिकेशन का है वहां पे देख सकते हैं। अलग अलग पोस्ट पे अलग अलग क्वालिफिकेशन इसकी रखी गई है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें अपन, तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद में स्किल टेस्ट होगा। अगर वो पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट है तो आपका स्किल टेस्ट होगा, अगर आपकी पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप उसको आपका जो स्किल टेस्ट है वो नहीं होगा। उसके बाद में बात करें दोस्तों, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा आपका, उसके बाद में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये था आपका क्या दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं अपन कि आप इसको फॉर्म को कैसे फिल कर सकते हैं। तो इससे पहले मैंने आपको बता दिया इसकी ऑफिशियल वेबसाइट dssb.delhi.gov.in पे जाना है आपको। वहां पे जाने के बाद भी आपको DSSB requirement 2023 एक लिंक दिखेगा, वहां पे आपको क्या करना है, इजीली वहां पे क्लिक करना है। उसके बाद में एप्लीकेशन फॉर्म में अपनी डिटेल भरनी है। आपको जो जो डिटेल मांगे जाए वो आप आराम से अपनी डिटेल बिल्कुल आराम से वो भर ले। उसके बाद में आपसे फोटो साइन या आपके जो भी दस्तावेज अपलोड करने के लिए कहा जाए आप उन दस्तावेज को क्या कर ले, अपलोड कर ले दोस्तों। उसके बाद में अगर आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग अगर आपको फीस पे करनी है तो आप फीस पे कर दें, नहीं तो आपको फीस पेमेंट का ऑप्शन नहीं आएगा। और उसके बाद में आप लास्ट फाइनल बटन सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, अपने फॉर्म का प्रिंट आउट निकला सकते हैं। दोस्तों ये थी बहुत बड़ी वैकेंसी आपकी DSSB की। लगभग ये जो वैकेंसी है आपकी, इसके फॉर्म मैंने बता दिए आपको 9 मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे। सभी लोग 9 मार्च से इसका फॉर्म भर दे। 258 पदों पर वैकेंसी, 7 अप्रैल इसकी अंतिम तिथि है दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, आप शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। Thank you so much guys, thank you.